नमस्कार दोस्तों, आज धनतेरस के कुछ उपाय लेकर आया हूं। इन उपायों को यदि आप करते हैं तो धनतेरस में आपको बहुत फायदा मिलेगा, आपके जीवन में बहुत ही फायदा देखने को मिल सकता है। धनतेरस का हिंदू धर्म में विशेष महत्व माना जाता है। इस दिन लोग माता लक्ष्मी, कुबेर, धन्वंतरी देव को अपने अपने ढंग से पूजा करते हैं व उनको प्रसन्न करने का प्रयास करते हैं। यह त्यौहार कार्तिक मास में कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी तिथि को मनाया जाता है। जैन धर्म के अनुसार धनतेरस को धनतेरस के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि इस दिन लोगों ने भगवान महावीर के सुंदर वचनों को सुनकर अपने जीवन को धन्य किया था। जैन धर्म के अनुसार धनतेरस को धन्य तेरस के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि इसी दिन लोगों ने भगवान महावीर के सुंदर वचनों को सुनकर अपने जीवन को धन्य किया था। हिंदू धर्म की मान्यता के अनुसार औषधियों के ज्ञाता धन्वंतरी देव समुद्र मंथन से अमृत कलश लेकर आए थे। सब स्वास्थ्य और निरोगी हों ऐसा सोचकर इस दिन लोग धन्वंतरी देव की पूजा करते हैं। आज हम धनतेरस के दिन करने वाले कुछ उपायों की बात करेंगे, जिनको करने से इस दिन का पूरा लाभ आपको मिल सकता है। धनतेरस के दिन घर के सभी फैमिली मेंबर पीले रंग के कपड़े पहने तो ज्यादा बेटर रहेगा। पीला रंग माता लक्ष्मी को बहुत प्रिय होता है। ऐसा करने से माता रानी खुश होती हैं। माता के सामने जलाए जाने वाले दिए में हल्दी व केसर की थोड़ी सी मात्रा डाल दें, जिससे दिया पीला हो जाए और इससे निकलने वाला प्रकाश आपके घर की दरिद्रता को दूर कर सकती है और घर में सकारात्मक ऊर्जा का प्रवाह होता है। माता रानी की फोटो के नीचे पीले रंग के कपड़े का आसन बिछाना चाहिए। आसन के लिए यूज करने वाला कपड़ा पुराना भले ही हो, लेकिन फटा हुआ बिल्कुल भी ना हो, क्योंकि इससे आप पर विपरीत प्रभाव पड़ सकता है। कपड़े में धूप बत्ती व अगरबत्ती आदि से भी कोई सुराग ना हो जाए तो भी उस कपड़े को बदल देना चाहिए, क्योंकि फटे हुए कपड़े बिल्कुल भी आपको माता लक्ष्मी के नीचे आसन में नहीं बिछाना चाहिए। पूजा के स्थान पर तेरह कौड़ी और ग्यारह गोमती चक्र को रखना चाहिए। इसके बाद इनकी पूजा करनी चाहिए। दिवाली के बाद नए साल के शाम के समय इन्हें पीले कपड़े में बांधकर अपनी तिजोरी या धन रखने वाले स्थान पर रखना चाहिए। धनतेरस के दिन नमक के दो पैकेट खरीद कर घर जरूर लाना चाहिए। इससे घर की नकारात्मक ऊर्जा बाहर चली जाती है। धनतेरस के दिन दो झाड़ू खरीद कर जरूर लाएं, क्योंकि हिंदू धर्म में झाड़ू को लक्ष्मी की मान्यता दी गई है, इसलिए उन झाड़ुओं की पूजा करनी चाहिए। रोली अक्षत से पूजन कर सकते हैं। धनतेरस के दिन कोई बर्तन या फिर सोने या चांदी की कोई भी चीज अपनी स्थिति के अनुसार जरूर खरीदनी चाहिए। धनतेरस के एक दिन पहले घर की सभी खराब दवाओं को घर से बाहर फेंक दें। इसके बाद धनतेरस के दिन धन्वंतरी देव की पूजा करें, क्योंकि धन्वंतरी को आयुर्वेद का देवता माना जाता है।
अपने घर के पूजा के स्थान को धनतेरस के दिन पहले साफ सुथरा कर लें। धनतेरस के दिन अपने घर के पूजा के स्थान को भूल कर भी साफ ना करें, क्योंकि धनतेरस के दिन माता आपके घर पर आती हैं। धनतेरस की पूजा करते समय मोगरे का इत्र देवी माता पर जरूर छिड़के। मोगरे की धूप का प्रयोग भी जरूर करना चाहिए। साथ ही देवी माँ को कमल का फूल चढ़ाना चाहिए। अब अंत में मैं आपको यही बताना चाहूंगा कि आपको माता लक्ष्मी के मंत्र का जाप करना चाहिए। इस मंत्र को दिन में कम से कम एक माला जरूर फेरें। इसके बाद अपनी इच्छा व परेशानी देवी माँ को बतानी चाहिए। देवी माँ आपकी जरूर सुनेगी। माता लक्ष्मी का जो भी मंत्र है आप किताब से पढ़ सकते हैं। यदि आपको याद है तो आप उसको बोल सकते हैं। तो ये तो आपके लिए उपाय थे जिससे आपको काफी फायदा मिलने वाला है। कमेंट बॉक्स में श्रद्धा भाव से जय माता दी लिखना बिल्कुल भी ना भूलें। तो दोस्तों ये वीडियो बस यहीं तक था। अगर ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दें। पहली बार चैनल पे आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेगी और आप ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो देख पाएंगे। ओके, thank you दोस्तों। जय हिंद, आपका दिन मंगलमय हो।